Hello friends, good morning and welcome to my channel. देखते हैं क्या सेंटीमेंट से कैसे ट्रेडिंग रहने वाली है। मॉर्निंग में मार्केट के सेंटीमेंट्स को हम सारे कैप्चर करते हैं कि क्या आवरली, फोर आवरली और डेली टाइम फ्रेम में कैसे सेंटीमेंट बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। वीकली व्यू के लिए मैंने वीडियो ऑलरेडी आपके लिए पोस्ट कर रखी है, तो आप जाके वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, देख सकते हैं। कुछ लर्निंग कंटेंट डेफिनेटली आपको वहाँ के सीखने को मिल सकता है। साथ में आप नए हैं तो एक बार जरूर लाइक कमेंट सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। यहाँ आपको जो भी कंटेंट दिया जाता है सिर्फ लर्निंग पर्पज़ के लिए दिए जाते हैं, तो आप जब भी ट्रेडिंग करें तो रिस्क रिवार्ड को मैनेज करके ट्रेडिंग का प्लान करें। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैं अपने व्यूज़ को टाइम टाइम पे पोस्ट करता रहता हूँ। और फ्रेंड्स, हम चलते हैं सीधे चार्ट पे। चार्ट पे जैसा हम कल एनालिसिस कर रहे थे कि मार्केट के लिए जो सेंटीमेंट बनते हुए दिखाई पड़ रहे हैं, एक रेजिस्टेंस जोन से रिएक्ट कर रहा है जो कि 74,000 का लेवल है और नीचे मार्केट के लिए 72,000 का लेवल है। बीच में मार्केट 73,133 पे अभी क्लोजिंग किया है। तो आज के सेंटीमेंट्स की अगर फ्रेंड्स हम यहाँ पे बात करने की कोशिश करते हैं तो इमीडिएट इसके लिए सपोर्ट 72,800 का लेवल है। मार्केट अभी आज थोड़ा सा साइडवेज परफॉर्मेंस दे सकता है। अगर ऊपर जाने की कोशिश करता है तो ऊपर थोड़ा सा इसके लिए 73,500 पे पहला रेजिस्टेंस लेवल रहेगा और उसके बाद में 74,000 का लेवल रहेगा। इसके बीच में मार्केट को थोड़ा सा रिएक्ट करना है और अगर मार्केट 72,800 के नीचे निकलता है तो फिर नेक्स्ट इसके लिए 72,500 का लेवल रहेगा और उसके बाद में 72,000 का लेवल। फाइनली मार्केट एक अगर बहुत ज़्यादा मोमेंटम रहेगी, 400 से 500 पॉइंट का मूवमेंट में रहना चाहिए। काफ़ी अच्छा ट्रेंड रहा है। अगर मार्केट को ऊपर जाना है तो 73 और 4 के बीच में ही इसको ट्रेडिंग करके फाइनल क्लोजिंग करना होगा। अगर इनकेस ये नीचे निकलता है तो फिर यहाँ से आपको थोड़ा सा वीकनेस देखने को मिल सकती है। फोर आवर सेटअप में अगर फ्रेंड्स मैंने जो ऑलरेडी आपको डिटेल में वीकली सेंटीमेंट में वीडियो दे रखी है, आप वहाँ जाके चेकआउट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप देखना चाहें तो ऑलरेडी ये जो कभी इसके लिए रेजिस्टेंस हुआ करते थे अब इसके लिए सपोर्ट का काम करेंगे। ये सेम कंडीशन यहाँ पे बनी हुई है। तो 72,800, उसके बाद में मार्केट के लिए 72,500 जो यहाँ पे इसने जोन क्रिएट किया है, उसके बाद 72,000। अगर मार्केट नीचे आता है तो पहला target इसके लिए लगभग 400 पॉइंट पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है, 300 से 400 पॉइंट। 73,133 पे इसने क्लोजिंग किया है और 800 पे इसका पहला target डाउन साइड के लिए है। मार्केट वहाँ से जाके थोड़ा सा रिएक्ट करना चाहिए अप साइड के लिए और इन केस ऊपर निकलता है तो 73,500, 600 जो ट्रेंड लाइन चलती हुई आ रही है ये इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इनकेस फ्रेंड 800 के नीचे जाता है तो आपको थोड़ा सा यहाँ पे एक रेंज देखने को मिल सकती है। धीरे धीरे करके मार्केट हो सकता है आपको 72,500 होता हुआ 72,000 का लेवल भी देखने को मिले। तो सेंटीमेंट्स मार्केट के लिए क्लियर अभी नहीं बन रही, बस हम सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करते हैं तो रेजिस्टेंस से रिएक्ट कर रहा है और सपोर्ट जो स्ट्रांग इसका बना हुआ है 72,000 के आसपास बना हुआ है।
नेक्स्ट अगर डेली टाइम फ्रेम में हम देखने की कोशिश करते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में फ्रेंड्स एक छोटी कैंडल बनी हुई है। ये कैंडल डिसाइड करेगी नेक्स्ट मूव के लिए। अगर इसका फॉलोअप डाउन साइड के लिए आता है तो 800 के नीचे थोड़ा सा वीकनेस बढ़ जाएगी। फिर इमीडिएट इसके लिए 72,500, 400 होता हुआ 72,000 के लेवल तक ये देखने को मिल सकता है। जो हमने बताया ये क्लियर कट मूव होने के चांसेस हैं, लेकिन रिस्क रिवार्ड को मैनेज करते हुए आपको बैक स्टडी को देख के फॉरवर्ड प्रिडिक्शन करना होता है। और ओवरऑल अभी इंडिया जो अमेरिकन मार्केट है अगर उसको हम देखने का रहे वहाँ पे थोड़ी सी अभी करेक्शन फेज में देखने को मिल रहा है, लेकिन इतना ज़्यादा ट्रेंडिंग नहीं है कि मार्केट बहुत ज़्यादा फॉल कर रहा है। तो इसमें अगर डाउन साइड भी जाता है तो एक रेंज में रहने की चांसेस हैं। अगर इन केस ऊपर जाता है तो 74 को फिलहाल आज अगर ब्रेक नहीं करता है, 73 से 74 के बीच में क्लोजिंग करता है तो वेल एंड गुड रहेगा। मिलते हैं फ्रेंड्स थैंक नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप नए हैं तो जरूर लाइक और सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Thank you.